Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, ESAF small finance bank guys ये कम अपकमिंग आईपीओ जो कि आज के दिन ओपन होने जा रहा है, जानेंगे complete analysis, business model, financial condition, performance, GMP, listing कितना मिलेगा, अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं, इन सभी पॉइंट्स को। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस ये जो आईपीओ है, कंपनी है ESAF SFB, मतलब कि एक मतलब कि स्मॉल फाइनेंस बैंक है, बैंकिंग सेक्टर में काम करता है। तीन नवंबर को ओपन हो रहा है, आज के दिन सेवन नवंबर को क्लोज होगा, मतलब कि थ्री डे आईपीओ है। 463 करोड़ का बुक बिल्ड इशू आईपीओ और ये जो है सो 390.7 करोड़ का ऑफर फॉर सेल है और 72.3 करोड़ का फ्रेश इशू, सॉरी 390.7 करोड़ का फ्रेश इशू और 72.3 करोड़ का ऑफर फॉर सेल लेकर आई है। अलॉटमेंट डेट रखा गया दस नवंबर का, लिस्टिंग डेट रखा गया सिक्सटीन नवंबर का, बीएसई एनएसई दोनों में लिस्टेड होगा। और गाइस अभी के सिनेरियो के according company T plus six timeline को फॉलो करे, लेकिन अभी जिस तरह से जितने भी मेन लाइन आईपीओ आए हैं गाइस, सभी आईपीओ जो है टी प्लस थ्री टाइमलाइन को ही फॉलो कर रहा है और इसीलिए गाइस ये चांसेस है कि company T plus three timeline में ही लिस्टेड होने का चांसेस है, जो कि कह सकते हैं कि ये टाइमलाइन को प्रीपोन किया जा सकता है, तीन दिन पहले इसको प्रीपोन किया जा सकता है। वहीं अगर हम इसके प्राइस बैंड की बात करें, fifty seven to sixty rupees per share की प्राइस बैंड और टू हंड्रेड फिफ्टी शेयर्स की लॉट साइज है। इसके lead manager ICICI securities, DAM capital advisors limited, जो कि इसका नाम पहले था IDFC securities limited, Nuvama wealth management limited इसके लीड मैनेजर है और link in time India private limited इसके रजिस्ट्रार है। वहीं अगर हम प्रोमोटर्स की बात करें तो प्रोमोटर जो है आ, इसके प्रोमोटर है बैंक के कदम बेलिल पॉल थॉमस और ESAF financial holding private limited इसके प्रोमोटर है, जो कि प्री इशू होल्डिंग 74.43% का, आफ्टर अलॉटमेंट 62.64% की होल्डिंग्स देखने को मिल जाएगी। वहीं अगर हम इसके बिजनेस की बात करें, 1992 में इनकॉर्पोरेट किया गया था, जो कि मेनली फोकस किया जाता है लोन्स प्रोवाइड करना रूरल और सेमी अर्बन कस्टमर्स को, मतलब कि गांव का और जो छोटे मोटे शहर के लोग होते हैं उनको लोन्स प्रोवाइड करना इसका मेनली बिजनेस है, फोकस किया जा रहा है। और बैंक का प्रोडक्ट में गाइस कंसिस्ट है micro loans, retail loans, MSME loans और लोन्स जो कि फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को देती है, एग्रीकल्चरल लोन्स। ये चार तरह की कंपनी लोन, पांच तरह की लोन्स कंपनी प्रोवाइड करता है। और मार्च 2023 तक बैंक के नेटवर्क जो है 700 से भी ज़्यादा इसके आउटलेट्स है और four seven hundred forty three customer service centres भी है, ट्वेंटी बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट्स है और four hundred eighty one business facilitators देखने को मिल रहे हैं। और बैंक की 581 एटीएम्स है जो कि इंडिया के 21 स्टेट्स को कवर कर रही है, मतलब कंपनी का पैन इंडिया प्रेजेंस है। और बैंक जो है एक कन्वीनियंस बैंकिंग जो है सो ऑफर करता है अलग अलग डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के थ्रू, जैसे इंटरनेट बैंकिंग पोर्टल है, mobile banking portal, SMS alerts है, बिल पेमेंट्स है, रुपए branded ATM cum debit card है।
और 31 मार्च 2022 तक बैंक जो है फोर्टी फोर्टी वन हंड्रेड लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे चुका है, मतलब कि रोजगार दे चुका है। और इसके कोर स्ट्रेंथ की बात करें बैंक का, तो ये इन डेप्थ नॉलेज है जो कि माइक्रो लोन सेगमेंट में जो कि ई एस एफ ओ को जो है सो हेल्प कर रहा है केरल के बाहर ग्रो करने में। अभी मेनली कंपनी जो है केरल में बहुत ज़्यादा इसका बिजनेस चल रहा है, तो केरल के बाहर भी ग्रो करने में इसको बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है इसके इन डेप्थ नॉलेज। और स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस है रूरल और सेमी अर्बन एरियाज़ में, क्योंकि यही जो रूरल और सेमी अर्बन एरियाज ही जो है सो लोन वगैरह लेते हैं ज़्यादातर। और स्ट्रॉन्ग कस्टमर रिलेशनशिप बना के रखा है बैंक के कस्टमर सेंट्रिक प्रोडक्ट्स के द्वारा, और डिजिटल टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म है कन्वीनियंस बैंकिंग के लिए। और अगर हम फिनेंशियल की बात करें तो 21 में 1768 करोड़ का रेवेन्यू है और 105.4 करोड़ का प्रॉफिट है। 22 में 2147.5 करोड़ का रेवेन्यू है, 54.7 करोड़ का प्रॉफिट है। 23 में 3143.5 करोड़ का रेवेन्यू है, 302.3 करोड़ का प्रॉफिट है। फर्स्ट क्वार्टर 24 में 991.7 करोड़ का रेवेन्यू है और प्रॉफिट है 129.9 करोड़ का। तो कंपनी का फिनेंशियल देखिएगा तो टॉप लाइन में तो एक अच्छी ग्रोथ है, बट बॉटम लाइन में 22 में कंपनी को सफ़र करता हुआ नजर आया था, कंपनी को सफ़र करते हुए देखने को मिला है क्योंकि प्रॉफिट में गिरावट देखने को मिल रही है। वहीं अगर हम इसके कुछ रिस्क की बात करें तो माइक्रो लोन सेगमेंट पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है और इसलिए अगर इसके डिमांड में डिक्रीज आता है तो इसके financial condition, result of operation, cash flow को अफेक्ट कर सकता है। फिर नंबर ऑफ ये अनसिक्योर्ड एडवांसेस जो है बहुत ज़्यादा इसका है, नंबर्स में अनसिक्योर्ड एडवांसेस के लिए नंबर्स जो है बहुत ज़्यादा है और अगर ये रिकवर नहीं कर पाती है तो इम्पैक्ट पड़ सकता है। मतलब कि कंपनी जो है लोन जो दिया है, प्रोवाइड किया, बहुत ज़्यादा लोन प्रोवाइड कर चुका है और अगर ये लोन्स को रिकवर नहीं करता है तो कंपनी को इम्पैक्ट पड़ सकता है, बिजनेस को फुल्ली इम्पैक्ट कर सकती है। प्लस सब्जेक्ट टू अलग अलग सैंक्शंस वगैरह या पेनल्टीज वगैरह आरबीआई की तरफ से लगाया जा सकता है, जिसकी वजह से कंपनी के बिजनेस को इम्पैक्ट कर सकता है। कॉन्सेंट्रेटेड ज़्यादातर है केरल और तमिलनाडु में और बिजनेस चल रहा है। कंपनी बिजनेस जो है चैलेंजेस फेस कर सकता है, जैसे कस्टमर रीचिंग का हाई कॉस्ट होना, फिर पोटेंशियल कस्टमर्स का लैक होना, मतलब कि फिनेंशियल मतलब कि फिनेंशियल में फिनेंशियल का पोटेंशियल कस्टमर्स का कमी होना, प्रोडक्ट अवेयरनेस और वल्नरेबिलिटी ऑफ हाउस होल्ड इनकम जो है सो लोकल डेवलपमेंट्स के लिए, ये सभी चैलेंजेस फेस कर सकती है कंपनी। कंपनी के पास जो है सो बिहार, उत्तरा उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा और राजस्थान जैसे स्टेट में भी इसका कोई भी प्रेजेंस नहीं, ज़्यादा बड़ा प्रेजेंस नहीं है, जो कि एक बहुत ही बड़ा टॉप लोकेशन है माइक्रो फाइनेंसिंग के लिए। क्योंकि ये जो चार पाँच स्टेट है ना, यहाँ इस चार पाँच स्टेट में बहुत ज़्यादा माइक्रो फाइनेंसिंग वगैरह होता है, तो इस चार पाँच स्टेट में उतना बड़ा इसका बिजनेस अभी नहीं फैला है, जो कि एक थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है। अगर यहाँ पे देखें तो एनपीए जो है बहुत ज़्यादा बर्डन इसमें हो सकता है कंपनी के लिए, क्योंकि एनपीए जितना ज़्यादा इंक्रीज होगा उतना ही ड्रॉबैक होता है कंपनी के लिए। और वहीं अगर हम इसके ऑब्जेक्टिव की बात करें तो कंपनी जो है टीयर वन बैंक का टीयर वन कैपिटल बेस का जो है सो ऑगमेंट करके उसको यूटिलाइज करना चाहती है बैंक के फ्यूचर कैपिटल रिक्वायरमेंट को, जो कि एक्सपेक्ट किया जा रहा है बैंक के एसेट्स में ग्रोथ का जो अराइज हो रहा है उसके एक्सपेक्टेड करने के लिए। और प्राइमरीली बैंक की जो लोन्स और एडवांसेस है या फिर इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो है उसके लिए भी प्राइमरी मतलब कि किया जाएगा, जो कि टीयर वन कैपिटल बेस को किया जाएगा फ्यूचर रिक्वायरमेंट के लिए, कैपिटल कैपेक्स के लिए। और कंपनी जो है ताकि कॉम्प्लियंस जो हो रहा है रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स का कैपिटल एडिक्वेसी में जो कि प्रिस्क्राइब किया था आरबीआई की तरफ से टाइम टू टाइम, उसको इंश्योर कर सके। और बैंक जो है स्टॉक एक्सचेंज या इक्विटी शेयर से जो लिस्टिंग में जो बेनिफिट मिलता है उसको रिसीव करना चाहती है। तो ओवरऑल जो कंपनी है ESAF जो कंपनी है, ये मतलब कि टॉप एंड बॉटम लाइन से एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिला। और साउथ सेंट्रिक फैंसी कंटिन्यू अभी चल रही है। और 24 का अर्निंग के अकॉर्डिंग प्राइस बैंड बहुत अच्छी रखी गई, ज़्यादा बड़ा प्राइस नहीं रखा गया, अट्रैक्टिव प्राइस रखी गई है। और ये इक्विटी फ्लोट आईपीओ है, जो कि कंपनी जो है अपने ब्रांचेस को या रिलैक्स्ड रेगुलेशंस को एक्सपेंस करने में बहुत ज़्यादा फ्री है, जो कि अपने ब्रांचेस को एक्सपेंस कर सकती है, जिसके कारण आप इसको मीडियम लॉन्ग टर्म की इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। लिस्टिंग भी अच्छी मिल रही है, नाइन रुपीज़ का जीएमपी है, फिफ्टीन परसेंट की लिस्टिंग भी दे रही है, तो आप इसको लिस्टिंग के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो अब हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.